सो, नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों? मेरा नाम है हर्ष एंड आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं UPSC NDA के फॉर्म के बारे में राइट कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हो या फिर आपके पास आपको नहीं पता कि एज लिमिट क्या है क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए कैसे फॉर्म फिल होगा तो पूरा यहाँ पे डिटेल में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं राइट लेकिन उससे पहले छोटी सी इन्फॉर्मेशन और आप सुन लीजिए कि भाई अगर आप फॉर्म फिल करवाना चाहते हो आप घर से अपना फॉर्म फिल करवाना चाहते हो तो हम आपका कंप्लीट फॉर्म भी फिल कर सकते हैं। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक नंबर मिल जाएगा राइट आपको उस नंबर पर मैसेज करना है आपको जो भी फॉर्म फिल करवाना है ज़रूरी नहीं है कि NDA का ही फॉर्म की डिटेल्स आपको भेजनी होंगी। आप कोई भी फॉर्म फिल करवाना चाहते हो उसकी डिटेल्स आप हमें सेंड कर सकते हो एंड उसके डॉक्यूमेंट जो जो भी होंगे वो हम आपको बता देंगे ये डॉक्यूमेंट आपको सेंड करने हैं। अब वो डॉक्यूमेंट सेंड कर दीजिएगा जो भी डिटेल्स होंगी वो आपसे पूछ ली जाएँगी राइट उसके बाद आपका फॉर्म जो है वो फिल कर दिया जाएगा। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि बाई चांस अगर कोई गलती हो जाती है तो उसके लिए क्या होगा? तो देखिए जैसे ही फॉर्म की डिटेल्स भरी जाती हैं तो फॉर्म सबमिट होने से पहले उसका प्रीव्यू आता है तो प्रीव्यू जो है वो आपको सेंड कर दिया जाएगा। सारी डिटेल्स आप अच्छे से आप चेक कर लीजिएगा, हम भी अच्छे से चेक करेंगे एंड उसके बाद ही आपका जो फॉर्म है वो फाइनल सबमिट किया जाएगा राइट तो इस तरह से गलती की कोई भी गुंजाइश नहीं रहेगी एंड एक घंटे के अंदर आपका जो फॉर्म है वो सबमिट कर दिया जाएगा। सो अगर आप फॉर्म फिल करवाना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन में हमें मैसेज कर सकते हो, आपको नंबर मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। एंड चलिए बात करते हैं कि भाई अगर आप खुद से फॉर्म फिल करना चाहते हो तो फॉर्म आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे फिल करना है। तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डिटेल्स की भाई क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए आपको, क्या एज लिमिट होनी चाहिए। तो देखिए सबसे पहले बात आती है यहाँ पे स्टार्टिंग डेट या लास्ट डेट की। तो यहाँ पे स्टार्ट आपकी फॉर्म हो चुकी है, लास्ट डेट जो है वो आपकी टेंथ ऑफ जनवरी है। उसके अलावा करेक्शन डेट अगर बाई चांस आपसे कोई गलती हो जाती है फॉर्म में तो करेक्शन की डेट भी यहाँ पे दी गई है अठारह से चौबीस जनवरी के बीच आप एक करेक्शन भी कर सकते हो। एग्जाम डेट भी आपको बता दी गई है भाई सोलह अप्रैल से आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। उसके अलावा अगर हम बात करें फीस की तो देखिए यहाँ पे जनरल एंड ओबीसी की 100 फीस है। एससी एसटी कैटेगरी से अगर आप हैं तो कोई फीस आपको यहाँ पे पे नहीं करनी होगी। ऑल फीमेल यानी जनरल ओबीसी एसटी एससी कैटेगरी से कोई भी गर्ल्स या एप्लीकेंट है तो उसको कोई भी फीस यहाँ पे पे नहीं करनी होगी, राइट। एप्लीकेशन फीस यहाँ पे नहीं होगी। उसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे एज लिमिट की, 2 जुलाई 2004 से लेकर 1 जुलाई 2007 के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, राइट। तभी आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हो, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर पाओगे, राइट। उसके अलावा अगर मान लीजिए हम बात करते हैं यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सबसे पहले आपका एग्जाम होगा, लेकिन सबसे पहले जो है वो रिटन टेस्ट आपका होगा। अब चलिए बात कर लेते हैं पोस्ट की कि भाई पोस्ट कौन सी कौन सी है, कितनी यहाँ पे वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी। तो देखिए NDA की जो है मेल या फीमेल आप कोई भी है, आर्मी नेवी एयरफोर्स तीनों विंग का नाम यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, एंड यहाँ पे उनकी पोस्ट भी आपको दिख रही होंगी, राइट। आर्मी में जैसे 208 है, नेवी में 42 है, एयरफोर्स में 120 है। उसके अलावा नेवल अकेडमी है जो उसमें ten plus two cadet entry है, जो विंग है उसमें 25 यहाँ पे टोटल पोस्ट है, राइट। अगर मान लीजिए आप आर्मी के लिए, सिर्फ आर्मी के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पे आपके पास ट्वेल्थ या पास आप होने चाहिए। बट अगर आप नेवी, एयरफोर्स या फिर ट्वेल्थ कैडेट एंट्री के लिए अप्लाई करते हो, तीनों में से कोई, आ, कोई पोस्ट अप्लाई करते हो तो उसके लिए आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए या फिर आप ट्वेल्थ में अभी पढ़ रहे होने चाहिए। लेकिन ट्वेल्थ में आपके पास फिजिक्स और मैथ सब्जेक्ट होना कंपलसरी है, राइट। अगर आप, आपके पास फिजिक्स और मैथ है तो आप इन तीनों के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने आर्ट या कॉमर्स से ट्वेल्थ की है तो सिर्फ आप आर्मी के लिए अप्लाई कर सकते हो, राइट। सो I hope कि आपको इतनी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब बात करते हैं सब्जेक्ट की या फिर एग्जाम पैटर्न की। तो देखिए एग्जाम पैटर्न जो है वो है आपका मैथमेटिक्स आएगा, उसके अलावा जनरल एबिलिटी टेस्ट होगा 300 नंबर के जो मैथ आएगा एंड उसके अलावा इंग्लिश आएगी 200 नंबर की, जीके आएगी 400 नंबर की। अलग अलग टाइम आपको दिया जाएगा 2.5 आवर्स यानी ढाई घंटे आपको दिए जाएंगे एग्जाम के। तो भाई इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब फॉर्म फिल करते हैं, चलिए देखते हैं फॉर्म कैसे फिल होगा। इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके डायरेक्टली इस पेज पे आ सकते हो, राइट। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आपके सामने खुल जाएगा। साइट काफी बार बिजी आपको मिल सकती है, पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब देखिए कुछ इस तरह का पेज आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पे सबसे ऊपर होगा न्यू रजिस्ट्रेशन का, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है एंड क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम डाल देना है। अब देखिए जितनी भी डिटेल्स आप खुद से डालोगे सभी आपको अपनी मार्कशीट में चेक कर करके डालनी है, राइट। आपके जो मार्कशीट में नाम होगा वो आपको सिंपली यहाँ पे डाल देना है। अगर सरनेम है तो सरनेम लगाना है, अगर सरनेम टेंथ की मार्कशीट में नहीं है तो आपको सरनेम यहाँ पे नहीं लगाना है, राइट। तो इस तरह से कुछ डिटेल्स आपको फिल करनी होगी। चलिए फटाफट से एक बार डिटेल फिल कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है माइनॉरिटी स्टेटस का, अगर यहाँ पे आप येस करते हो तो ही आपके पास कुछ इस तरह के ऑप्शन खुलेंगे। बट यहाँ पे येस किसको करना है, अगर आप मुस्लिम हैं, अगर आप क्रिश्चियन हैं, सिख हैं, बुद्धिस्ट हैं, तो भाई इनमें से अगर आप कुछ भी हैं तो आपको यहाँ पे येस क्लिक करना है। बट अगर आप हिंदू हैं तो यहाँ पे आपको सिंपली नो करना होगा, राइट। नो करने के बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालनी है। उसके अलावा यहाँ पे देखिए बोर्ड एग्जामिनेशन रोल नंबर आपको जो टेंथ क्लास ब्रैकेट में लिखा हुआ है तो भाई टेंथ क्लास का रोल नंबर आपको यहाँ पे डालना है। उसके अलावा सिक्योरिटी क्वेश्चंस आपको तो कुछ इस तरह के यहाँ पे दिखेंगे, आप कोई भी यहाँ पे चूज कर सकते हो जो आपको आसानी से याद रहे, राइट। अब यहाँ पे आप फेवरेट सब्जेक्ट डाल सकते हो, चाइल्डहुड नेम डाल सकते हो, विलेज का नाम डाल सकते हो जहाँ पे आपका जन्म हुआ, तो कुछ भी आप यहाँ से डाल सकते हो, राइट। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे कैप्चा कोड डालना होगा जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एंड आपको सबमिट पे क्लिक कर देना। तो कुछ इस तरह का फर्स्ट स्टेप रहेगा। उसके बाद सेकंड स्टेप पे आते हैं। उसके बाद कुछ इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा, जो भी डिटेल्स आपने फिल की होंगी सभी यहाँ पे शो कर देगा, राइट। अगर आपको मान लीजिए यहाँ पे कुछ गलती लगती है या फिर आपसे कुछ गलती हो गई है तो आप अपडेट एंड चेंज हेयर पर क्लिक करके वापस आप बैक स्टेप पे जा सकते हो एंड आपकी जो भी गलती है उसको सही कर सकते हो। एंड दोबारा से स्टेप पर आने के बाद अगर आपकी सारी डिटेल सही है तो आप I agree पे क्लिक करके नेक्स्ट स्टेप पर जा सकते हो, राइट। देखिए जैसे आप एग्री पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ओटीपी जाएगा आपके फोन पे एंड यहाँ पे एक ओटीपी जाएगा आपकी ईमेल आईडी पे, राइट। आपको दोनों यहाँ पे डाल देने हैं एंड उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करके नेक्स्ट स्टेप पर आपको आ जाना है। अब देखिए जब आपका ओटीपी सबमिट होगा तो कुछ इस तरह का एक जो पेज है वो के सामने खुल के आएगा। अब यहाँ पे आपको एक ओटीआर आईडी मिल चुकी है, राइट। साथ ही साथ आपके पास मैसेज भी आ गया होगा, जो भी आपने फोन नंबर दिया होगा, जो भी मेल आईडी दी होगी, वहां पे भी आपको ये ओटीआर आईडी सेंड कर दी गई होगी। अब ये यहाँ अब ये हमें कहाँ पे चाहिए, जब हम दोबारा से इसको लॉगिन करेंगे आगे का फॉर्म फिल करने के लिए तो वहां पे हमें ये ओटीआर आईडी चाहिए, राइट। तो आपको इसको नोट डाउन कर लेना है। अगर आपके पास मैसेज नहीं आया या फिर मैसेज आ गया है तो फिर आपको नेक्स्ट स्टेप पर यहाँ से आ जाना है, राइट। अब देखिए आप वापस से लॉगिन पेज पे आओगे तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन होंगे ईमेल आईडी का, मोबाइल नंबर का एंड ओटीआर आईडी का, जो भी हम मैंने अभी आपको दिखाई थी उस ओटीआर आईडी से भी आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो, ईमेल आईडी डाल के भी कर सकते हो एंड मोबाइल नंबर डाल के भी आप लॉगिन कर सकते हो सिंपली, राइट। अब देखिए यहाँ पे लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आपके सामने खुलेगा। अब यहाँ पे आपके सामने लिख रहा होगा क्लिक है टू चेंज जेंडर का। बाई चांस अगर मान लीजिए आपका जेंडर अभी भी गलत हो जाता है तो आप इसको चेंज कर सकते हो। माइनॉरिटी स्टेटस अगर आपका गलत हो जाता है तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। अगर साइट डिटेल्स सही है तो यहाँ पे आपको न्यू पासवर्ड डालना होगा, कंफर्म पासवर्ड में सेम पासवर्ड डालना होगा, मतलब कुछ ऐसा पासवर्ड जो आपको याद रहे, लॉगिन करने में आपको आसानी हो, राइट। जैसे कि मान लीजिए आपका नाम at the rate one two three, कुछ इस तरह का पासवर्ड आपको यहाँ पे बना लेना होगा एंड इस पेज को आपको सबमिट कर देना होगा, राइट। अब देखिए यार कुछ इस तरह का पेज आपके सामने खुलेगा। अब यहाँ पे आपको समझने वाली बात होगी कि अब यहाँ पे हमें कहाँ पे क्लिक करना है, राइट। अब की बार ही ऐसे कुछ अपडेट यहाँ पे हमें देखने को मिले हैं। लास्ट ईयर तक जब जैसे फॉर्म फिल होते थे तो ऐसा कुछ नहीं आता था, राइट। तो कुछ चेंजेस यहाँ पे कर दिए गए हैं। अब यहाँ पे आपको कहाँ पे क्लिक करना है सबसे पहले वो देख लीजिए। तो देखिए यहाँ पे आप कहीं भी क्लिक करोगे तो कुछ नहीं होने वाला। यहाँ पे आपको अपडेट एंड एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा, राइट। तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह के ऑप्शन मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पे लेटेस्ट नोटिफिकेशन ऑप्शन होगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह के ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, राइट। यहाँ पे आपका नाम भी आपको दिख जाएगा कि भाई आपकी प्रोफाइल यहाँ पे ओपन हो चुकी है। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह के ऑप्शन है। अब यहाँ पे देखिए NDA का भी फॉर्म आपको दिख रहा होगा, सीडीएस का भी फॉर्म आपको दिख रहा होगा, क्योंकि यूपीएससी में दोनों ही फॉर्म निकले हुए हैं, राइट। लेकिन हम इस वीडियो में NDA की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे NDA का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। NDA में यहाँ पे लिख रहा होगा click here to part one. आपको सिंपली इस पे क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब देखिए यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन वगैरह होंगे, आपको सिंपली इनको पढ़ लेना ध्यान से। एंड पढ़ने के बाद यहाँ पे येस पे आपको क्लिक कर देना है, राइट। येस पे क्लिक करने के बाद अब देखिए कुछ थोड़ा सा टाइम हो सकता है, लग सकता है यहाँ पे, क्योंकि साइट काफी बिजी रहती है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह के ऑप्शन आपके सामने खुल जाएगा जहाँ पे आपकी पूरी प्रोफाइल यहाँ पे दिख रही होगी आपको। अब यहाँ पे देखिए कुछ आपको यहाँ पे डिटेल्स फिल करनी होंगी, जैसे कम्युनिटी यहाँ पे जनरल, ओबीसी, एसटी, एसटी जो भी आपकी कैटेगरी है वो यहाँ पे आपको चूज करनी होगी। मैं आपको फॉर्म के लिए एससी कैटेगरी यहाँ पे करके दिखा देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे एससी कैटेगरी आप जैसे ही करोगे तो यहाँ पे एससी सर्टिफिकेट जो आपका होगा, कास्ट सर्टिफिकेट, उसकी कुछ डिटेल्स आपको यहाँ पे डालनी होंगी। जैसे सर्टिफिकेट नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा, जो भी आपका सर्टिफिकेट आपको सर्टिफिकेट नंबर आपको मिल जाएगा। सर्टिफिकेट जो आपका होगा उसके ऊपर कॉर्नर में लिखा होगा वो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके अलावा यहाँ पे अथॉरिटी किसने, मतलब किसने उसको वेरीफाई किया है वो यहाँ पे आपको लिखना होगा। जैसे तहसीलदार होता है वो वेरीफाई करता है, वो भी आपको वहाँ पे सर्टिफिकेट के नीचे कॉर्नर में मिल जाएगा। उसके अलावा डेट आपको लेफ्ट कॉर्नर में मिल जाएगी, डेट आपको यहाँ पे डाल देनी है जो भी डेट है, ठीक है। साइड डिटेल्स आपको यहाँ पे डालनी है। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन या डिटेल्स ऑप्शन होगा, अब यहाँ पे आपको चूज करनी है। अब देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन है। फर्स्ट है पास ट्वेल्थ क्लास और ten plus two pattern of school education और an equivalent exam but not having physics and math. मतलब भाई आपने ट्वेल्थ क्लास पास कर लिया है बट आपके पास ट्वेल्थ में फिजिक्स नहीं थी, मैथ नहीं थी, तो आपको ये ऑप्शन चूज करना है। उसके बाद अगर आपने ट्वेल्थ कर लिया एंड आपके पास फिजिक्स एंड केमिस्ट्री थी तो आपको ये ऑप्शन चूज करना है। एंड यहाँ भी फिजिक्स एंड केमिस्ट्री था। उसके अलावा यहाँ पे अगर मान लीजिए आपने ट्वेल्थ क्लास में अभी आप हो बट आपके पास फिजिक्स नहीं है, केमिस्ट्री नहीं है, तो आपको ये ऑप्शन चूज करना होगा। एंड भाई अगर आप ट्वेल्थ क्लास में हो एंड आपके पास फिजिक्स और केमिस्ट्री है तो आपको लास्ट वाला ऑप्शन चूज करना होगा, राइट। तो कुछ इस तरह की डिटेल्स अगर आपको नहीं समझ में आता तो भाई आप इस फॉर्म के अंदर मत घुसना, क्योंकि फॉर्म अगर गलत हो जाता है एक बार तो आप इसे बार बार फॉर्म फिल नहीं कर सकते, राइट। तो अगर आपको फॉर्म समझ में नहीं आता तो आप सिंपली आप हमें अपने डॉक्यूमेंट सेंड कर दीजिएगा, हम आपका फॉर्म अच्छे से फिल कर देंगे, राइट। तो देखिए यहाँ पे आपको डिटेल्स फिल कर लेनी है। मान लीजिए मैं ट्वेल्थ क्लास में हूँ, मैंने कर ली है, मेरे पास फिजिक्स और केमिस्ट्री है तो मैं सिंपली इस ऑप्शन को क्लिक कर लूंगा, क्योंकि ये चीजें हमें काम आएंगी अगर जो भी आप डिटेल्स फिल करोगे। पहली बात तो अगर आप यहाँ पे गलत करोगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। दूसरी बात, अगर आप यहाँ पे गलत करोगे तो भाई आप सिर्फ आर्मी के लिए एलिजिबल रह जाओगे, राइट। तो ये चीज आपको थोड़ा ध्यान से डालनी होगी। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस डाल लेना है, जो भी आपका एड्रेस है, एक्स वाई जेड जो भी आप एड्रेस है आपका वो यहाँ पे आपको सिंपली डाल देना है। स्टेट यहाँ पे आपको डाल देना है, डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे अपने आप आ जाएंगे, वो डिस्ट्रिक्ट आपको चूज कर लेना है। पिन कोड जो भी आपका है वो यहाँ पे आपको सिंपली डाल देना है, जो भी आपका पिन कोड था, राइट। उसके बाद यहाँ पे देखिए कंटिन्यू का आपको ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। भाई कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद अब देखिए यहाँ पे आपको सबसे पहले डालना होगा डिटेल्स, जो भी आपके पास Aadhaar card, PAN card, driving licence, passport, जो भी आपके पास आईडी अवेलेबल है वो सिंपली आपको यहाँ पे चूज कर लेनी है, राइट। उसके बाद यहाँ पे आपको उसका नंबर डालना होगा, उसका देखिए यहाँ पे फोटो आइडेंटिटी कार्ड नंबर यहाँ पे लिख रहा है, आपको नंबर डालना होगा, कंफर्म डालना होगा, मतलब दो बार यहाँ पे डालना होगा, कंफर्म करना होगा उसको। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी प्रेफरेंस डालनी होगी, भाई आप कौन से नंबर पे किसको रखना चाहते हो। लाइक जैसे मैं आर्मी को थर्ड नंबर पे रखना चाहता हूँ, नेवी को मैं फर्स्ट नंबर पे रखना चाहता हूँ, एयरफोर्स को मैं फोर्थ नंबर पे रखना चाहता हूँ, नेवल अकेडमी को मैं सेकंड नंबर पे रखना चाहता हूँ। तो इस तरह की प्रेफरेंस मेरे को चूज कर लेनी होगी। उसके अलावा आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि did you ever fail in CPSS, कि भाई आपने पहले कभी एग्जाम दिया हो एंड उसमें आप फेल हो गए हो, तो आपको यहाँ पे येस या नो पे चूज करना है, राइट। उसके अलावा देखिए would you like to considered for air force GDO group duty officer, कि भाई आप ग्रुप जो ग्राउंड ड्यूटी ऑफिसर है उसको आप कंसिडर करना चाहते हो या नहीं। अगर आप उसको करना चाहते हो तो आप येस यहाँ पे कर सकते हो, अदरवाइज नो यहाँ पे आप कर सकते हो, राइट। उसके अलावा देखिए वेदर स्टूडेंट्स है सैनिक मिलिट्री स्कूल, वही जो आप अप्लाई अभी कर रहा है जो एप्लीकेंट है वो भाई सैनिक स्कूल में या मिलिट्री स्कूल का कभी स्टूडेंट है या नहीं, तो भाई आपको यहाँ पे येस और नो कर लेना है। अगर आप स्टूडेंट हैं वहां के तो आपको यहाँ पे येस कर देना है, राइट। तो इस तरह के ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, आपको अच्छे से इनको पढ़ लेना है एंड येस या नो आपको यहाँ पे चूज कर लेना है, राइट। एंड उसके बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोबारा से आपकी सारी डिटेल्स जितनी भी आपने फिल की होंगी सभी दोबारा से शो करेगा। दोबारा से आपको क्रॉस चेक कर लेना है। अगर आप हमसे फॉर्म फिल करवाते हैं तो हम आपकी दोबारा से डिटेल्स क्रॉस चेक करवाएंगे। तो देखिए यार गलती की यहाँ पे कोई गुंजाइश नहीं रहती, इतनी बार डिटेल्स आपकी चेक होती है, राइट। तो डिटेल्स आपको बिल्कुल यहाँ से ध्यान से चेक कर लेनी है। अगर कोई भी गलती है तो देखिए अपडेट का यहाँ पे ऑप्शन है, आपको अपडेट पर क्लिक करना है, दोबारा से आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी, दोबारा से आप एडिट कर सकते हो। तो इस तरह से आपकी फॉर्म को बिल्कुल आप ध्यान से अपना बिल्कुल आराम से फिल करना, कोई भी गलती आप यहाँ पे नहीं करना, राइट। अगर आपका डिटेल्स सही है तो आपको सिंपली यहाँ पे कैप्चा कोड डाल देना है, जो भी आपका कैप्चा कोड यहाँ पे शो करेगा, लाइक जैसा मेरा यहाँ पे शो कर रहा है ये सिंपली कैप्चा कोड आपको डाल देना है आई एग्री पर आपको क्लिक कर देना है, राइट। भाई कैप्चा कोड डालने के बाद अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट स्टेप आपका कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आप फर्स्ट स्टेप का प्रिंट आउट निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर है इसकी आपको जरूरत होगी सेकंड स्टेप कंप्लीट करने के लिए, राइट। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो चुका है, इसको हमने कॉपी कर लिया। चलिए सेकंड स्टेप पर चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपका फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो चुका है। पहले यहाँ पे नोट एक्टिव का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा था आपको, बट अब यहाँ पे update photo signature and photo ID card का ऑप्शन आ चुका है एंड सेंटर सिलेक्शन का ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है, राइट। एंड एक चीज और मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, बाई चांस अगर मान लीजिए आप हमसे फिल करवाते हो अपना फॉर्म, तो भाई इस फॉर्म में ओटीपी काफी सारे आते हैं, तो वो आपको बताने होंगे अगर आप फॉर्म फिल करवाना चाहते हो या फिर आप खुद भी फॉर्म फिल करते हो तो भी आपको पता चल जाएगा भाई काफी सारे ओटीपी यहाँ पे आते हैं, क्योंकि अलग से प्रोसेस यहाँ पे कर दिया गया है, नया सारा प्रोसेस है, तो ओटीपी काफी सारे इसमें आते हैं, राइट। तो ओटीपी आपको बताने होंगे। अब चलिए फॉर्म आगे कंटिन्यू करते हैं, अपडेट फोटो एंड आईडी पे क्लिक कर लेते हैं एंड यहाँ पे आपको देखिए अपने फोटो अपलोड करना होगा।
साइन यहाँ पे अपलोड करना होगा एंड जो आपने आईडी लगाई होगी, जैसे मैंने आधार कार्ड वहाँ पे डिटेल डाली थी तो मेरे को आधार कार्ड की पीडीएफ यहाँ पे डाउनलोड करनी होगी, राइट। अब उसका साइज क्या है वो साइज आप यहाँ से चेक कर सकते हो भाई कितने साइज में मेरे को अपलोड करनी है, क्या क्या उसका साइज होना चाहिए, तो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, राइट। तो चलिए फटाफट से यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेते हैं, इनको अपडेट करने के बाद नेक्स्ट स्टेप पर मिलते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे आपने कंटिन्यू पे या नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक किया तो भाई यहाँ पे दोबारा से इस पेज पे आप आ जाओगे अपने आप। अब यहाँ पे आपको सेंटर वगैरह चूज करने होंगे अपने को, सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर आपको यहाँ पे शो कर देगा। अब देखिए यहाँ पे एक चीज और मैं आपको बता देता हूँ कि भाई जितना जल्दी आप अपना फॉर्म फिल करोगे या करवाओगे उतने ज्यादा आपके पास चांस रहेंगे एग्जाम सेंटर चूज करने के, राइट। अगर आप जितना लेट करोगे उतने यहाँ पे जो एग्जाम सेंटर आपको दिख रहे होंगे ये रेड होते जाएंगे, राइट। और जो भी सेंटर यहाँ पे रेड हो जाएगा आप उसको चूज नहीं कर पाओगे। तो भाई जितना जल्दी आप फॉर्म फिल करोगे उतने ज्यादा ऑप्शन होंगे आपके पास एग्जाम सेंटर चूज करने के। लाइक जैसे मान लीजिए आप चंडीगढ़ में एग्जाम देना चाहते हो, बट अगर यहाँ पे चंडीगढ़ रेड हो जाता है तो फिर आप चंडीगढ़ चूज नहीं कर पाओगे, राइट। तो इस तरह से आपको चूज करना होगा, फटाफट से आपको अपने फॉर्म फिल करने होंगे एंड फॉर्म यहाँ पे एग्जाम सेंटर आपने चूज कर लिया है। एग्जाम सेंटर आप दोबारा से यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे काफी सारे एग्जाम सेंटर आपको दिख रहेंगे, आप वीडियो आराम से पॉज करके देख सकते हो एग्जाम सेंटर जो भी आप फिल करवाना चाहते हो, राइट। तो कुछ इस तरह के एग्जाम सेंटर आपके पास यहाँ पे देखने को मिल रहे होंगे आपको। यहाँ पे दिल्ली भी है, चंडीगढ़ भी है, उसके अलावा और भी काफी सारे ऑप्शन है। अगर आप हरियाणा में रहते हो, हरियाणा के नियर कहीं आप रहते हो तो आप इन सेंटर को चॉइस कर सकते हो, राइट। वीडियो को आराम से पोस्ट करके या स्लो करके आप आराम से देख सकते हो जो जो एग्जाम सेंटर आप यहाँ पे फिल करना चाहते हो, जो भी आप वो हमें बता सकते हो, राइट। तो भाई एग्जाम सेंटर मैंने आपको बता दिए हैं। अब चलिए नेक्स्ट स्टेप पर आ जाते हैं जो कि लास्ट स्टेप यहाँ पे होगा and I have read declaration आपको क्लिक कर देना है एंड आपका फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा। ये आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है। You can view print your complete application for your further reference. भाई आपका फॉर्म जो है कंप्लीट हो चुका है। अब सिंपली आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब देखिए जैसे ही मैंने क्लिक किया वहां पे तो मैं इस पेज पे आ चुका हूं और यहाँ पे देखिए व्यू प्रिंट एंड एप्लीकेशन का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो मेरा प्रिंट आउट निकल के आ जाएगा। तो आप देख सकते हो यार कितना लंबा प्रोसेस है फॉर्म फिल करने का। जो आपकी स्टार्टिंग में जितनी भी डिटेल्स फिल की गई थी वो आपकी प्रोफाइल बनी है। अब आप नेक्स्ट ईयर जब भी फॉर्म फिल करोगे, नेक्स्ट टाइम जब भी फॉर्म फिल करोगे तो इस प्रोफाइल से आपको फॉर्म फिल करना होगा, राइट। ये इसी साल उन्होंने अपडेट किया है। तो कुछ इस तरह का आपका फॉर्म फिल होगा, पूरा प्रोसेस रहेगा। सो अगर आपको समझ में आता है आप अच्छे से फिल कर सकते हो तो ही आप फॉर्म फिल कीजिएगा। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप या तो कैफे में जाके फॉर्म फिल करवा लीजिए या फिर आप हमें डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं एंड हम भी आपका फॉर्म फिल कर देंगे, राइट। तो पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है। सो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, इन्फॉर्मेटिव हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि ऐसी और भी काफी सारी वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं एक और ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।